दोस्तों finally free fire का इंदर OV14 का update आ गया है अभी आप अपडेट कर सकते हो लेकिन काफी लोगों का अपडेट नहीं हो रहा है काफी लोगों के play store में अपडेट करने का option सो ही नहीं करता और यहीं प्रॉबलम आ रहाये अपडेट करने के बाद फिर से अपडेट करने का option आ रहा तो केसे आप यह फ्राब्लम को फिक्स आउट कर सकते हैं आज इस वीडियो में आपको बताऊंगा अगर आप चाहते हो सिंपल सा प्रॉसेस है शोड़ी सी वीडियो की वीडियो को एंड तक देखना बिना असकी पर करें स्टार्ट नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है सत्या आप पागले मेरा रोपनाल टेक्निकल फास पोस में चले फड़ा फ़र्ट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी सिक चोड़ा सा रिक्वेस्ट जरूर से वीडियो पे लाइक करना उपर एकिया सब्सक्राइब बटन ने सब्सक्राइब बास कर रहें से प्रॉसेस की फिर स्टोर open करने के बास यहाँ पर Take actually free fire मेक्स जिसे यहाँ पर है यहां ऐसे मेरा की हो चुका है यहांपर Story यहाँ ऐप देख सकती हो मैं यहाँ पर दिखाता हूं मैं प्रियक के ऊपर क्लिक करूँ को सही करना है फ्रीफार सर्च करके आपको इसी पेज में आना है फुर यह 3.3.3 डॉट के ऊपर क्लिक किचे निश्य आप्टो एनेबल ओटो अपडेट यह सेटिंग ओन होगा इससे यहां से बंद कीजिए ठीक है इस फ्रीडॉट के ऊपर क्लिक करना है एनेबल ओटो और यहां पर एक optional app management यह options लिट करना हो सकता है आपके फोन मि lookin यह option उपर हो यह पर नीची को लिलाकर app management स्टेटिंग में आना है डून लिए अपने फोन में और आपके फोन में जो भी एपड इंस्टोल है वो सारे apps यहां पर शो करेंगे दिखाई देंगे यहां पर यहां box के उपर click करना है और यहां पर लिखिए Google और इसे search कीजिए और Google के जितने भी products होंगे वो सभी services आपको यहां पर देखने को मिलेंगे तो यहां पर नीचे दिखिए Google Play Store यह option यहां से select करना है जैसे आप यह option यहां पर select करोगे तो यहां पर नीचे दिखिए option इस टोरेज इूजेज और यहां से storage इस के उपर click करना है ऊपर यहां पर डिखिए ओस्अ Miguel data ठीक है और यहां से clear data के उपर click करके all data आपको clear करना है फिर यहां पर ्क्रीन के कीचे, all data clear हो जाएगा यह करने के बास पर आपको यहां से back करना है वे कीजिए यहां से बेक कीजिए फिर आपको यहां पर रिखिए ओप्शन देखने को मिलेगा गूगल प्लेश सर्वीज यह ओप्शन के ओपर क्लिक करना है स्टोरेज यूजर से यहां पर क्लिक कीजिए नीचे ओफने क्लियर केज और यहां से क्लियर केज के ओपर क्लिक कीजि ठिक है याँ पर random कोई भी क्लोस करना है ठीक है यहां पर चक्ष्री Another फ्री FIRE इह पहर हो फ्री फाइर और यह दिखियो ải प्रीफआर मैक्स ठीक है अभी आपको यह पर डाउनलोड आप्टन मिल जाएगा ची के update option मिल जाएगा अगर फिर भी यहां पर update option आपको नहीं मिला या फिर कोई भी दिक्कत आ रहा है तो यहां से को क्या करना है कोई भी browser open करना है browser open करने के बाद यहां पर search कीजिए technical fast post जो मेरा website है यहां पर search करना क्या करना है www.technicalfastpost.in यह website देख सकती हो यह website open करना है यह website open करने के बाद यह three line है और यह three line के उपर click कीची और यहां पर search option यहां पर click कीची और यहां पर search free fire रिक है free fire लेखकर यह icon की उपर click करके आपको search करना है जैसे सब्सक्राइब यहां पर रखी तो डाउलोड process for normal free fire वो भी 14 अपडेट 2023 read more के उपर क्लिक कीजिए नीशे आईए आपको यहांच क्या करना है नीशे आना है जीकिए जैसे आप यहांपर नीशे आऊगे दीखें यहांपर नीशे आईए और नीशे आना है और नीशे यहांपर दीखें डाउनलोड नाओ यहांपर क्लिक करना है जैसे आपको क्लिक करोगे यहां से आप डाउनलोड करोगे जैसे आपको क्या फायदा होगा यहां से आप फ्रीफायर मेक्स में जो प्रॉबलम में वो भी फिक्स हो जाएगा और नॉर्मल फिक्स नहीं हो रहा है, ववी फोटिन अपडेड नहीं हो रहा है, तब आपको यह ऐप यहां से डानलोड करना है, जैसा आप यहां पर आओ गे, नीचे यहां पर एक और अब रहर को डानलोड करके इसकिति और से अगर आपको को दिक्कत होता है तब आपको यह आतर मैंना को जो भी प्रोसेस परसेस को फोलो करना है ऐसे फोन में यह problem fix हो जाएगा प्ले स्टोर में आपको free fire भी मिलेगा और free fire को download भी कर पाओगे अगर काम नहीं करता फिर आपको वी फाइल डाउनलोड करना होगा जो मने आपको process प्रसाद दिया www.technicalfastpost.in में जाईए सर्च कीजिए और आपको आपका जो ओवी फाइल है वो आपको यहाँ पर मिलेगा ओवी 14 फाइल ठीके जरूर से कमेंट करके बताना यह problem fix हो आप पर नहीं हो अगर problem fix होता है कमेंट करना यह अगर नहीं होता है नो करके कमेंट करना आपका दिन सुब हो जेहिंद